आप लोग इन्हें तो जानते ही होंगे। हमारे देश में जो bjp का आज आप लोग परचम देख रहे हैं ना, इसमें काफ़ी हद तक इनका योगदान जरूर रहा है और इन्हें राजनीति का चाणक्य भी कहते हैं लोग। और आप देखिए bjp ने अगर सबसे ज़्यादा सफलता पाई हुई है तो इन्हीं के अध्यक्ष बनने के बाद ही bjp को इतनी सफलताएं मिली हुई हैं। हम अमित शाह की बात कर रहे हैं और अभी आप सभी जानते हैं कि अमित शाह हमारे देश के होम मिनिस्टर, गृह मंत्री हैं। और आप देखिए कि मोदी का, मोदी साहब का, प्रधानमंत्री साहब का काफ़ी एक तरह से निकट समझा जाता है इन्हें, बहुत ही प्रिय समझा जाता है। इन दोनों की दोस्ती की मिसाइलें दी जाती हैं, आप समझ रहे हैं, मिसाइल दी जाती है कि इस तरह की दोस्ती होनी चाहिए। और कहते हैं कि मोदी तो, मोदी साहब को यहाँ तक पहुँचाने में इनका काफ़ी योगदान भी रहा है। और आप देखिए ये अमित शाह साहब हैं, एक मोदी साहब हैं, और ये आप देखेंगे अमित शाह के बेटा हैं, और आप देखेंगे इनकी पत्नी है और बेटे की बीवी है। ठीक है, तो आज हम अमित शाह के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं। हमारे देश के होम मिनिस्टर साहब, और सबसे बड़ी बात है कि राजनीति के चाणक्य साहब के बारे में आपको कम से कम मालूम तो होना चाहिए। तो इनका वास्तविक नाम, मुझे लगता है कि कई लोगों तो, को तो इनका असली नाम भी मालूम नहीं होगा। अमित भाई अनिल चंद शाह है, इनका पूरा नाम है। इन्हें आप लोग अमित शाह के नाम से जानते हैं या अमित के नाम से जानते हैं। इनका जन्म होता है 22 अक्टूबर 1964 को, और कहाँ हुआ था? मुंबई महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था। मुंबई महाराष्ट्र की बात करें तो आप देखेंगे आपको महाराष्ट्र को देखने को मिलेगा। गुजराती परिवार में हुआ था। किसमें? गुजराती परिवार में। इनकी पत्नी की बात करें तो सोनल शाह इनकी पत्नी का नाम। बेटा की बात करें तो Jay Shah इनका बेटा है। और आप सभी जानते हैं कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के सचिव भी हैं बीसीसीआई के। और कई बार आप देखते हैं कि ये विवादों में भी रहते हैं कि किस किस कारण से इन्हें बेटा, इनके बेटे को सचिव बना दिया गया है। ठीक है, और कोई कहता है कि परिवार के, मतलब आप सोचिए जिनके पिताजी इतने बड़े पद पर हैं वो कुछ भी करवा सकते हैं। विश्वविद्यालय की बात करें तो C U Shah science college Ahmedabad से अपनी शिक्षा प्राप्त करते हैं और विज्ञान में स्नातक किए हुए हैं, बीएससी किए हुए हैं बायोकेमिस्ट्री से।
और व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं भारतीय राजनेता हैं और भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी से जुड़े हुए हैं। बात आती है राजनीतिक कैरियर की, और मुझे लगता है कि हम लोग अमित शाह के बारे में पढ़ रहे हैं तो उनके राजनीतिक यात्रा के कारण ही पढ़ रहे हैं, राजनीतिक में सफलता के कारण ही पढ़ रहे हैं। तो साल उन्नीस सौ तिरासी में ये आरएसएस से जुड़ जाते हैं, जो आप लोग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। और बीजेपी में अधिकतर नेता आप देखेंगे कि आरएसएस से निकले ही हुए होते हैं। मोदी साहब भी आप, आप आरएसएस से जुड़े रहे हैं। अमित शाह ने अपने कॉलेज के दिनों में ही राजनीति में आने का फैसला लिया और साल उन्नीस सौ तिरासी में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़ गए। वहीं आरएसएस से जुड़ने के बाद साल उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियासी में वे बीजेपी पार्टी में शामिल हो जाते हैं और इन्होंने पार्टी के लिए प्रचार का कार्य करना शुरू किया। इनको साल उन्नीस सौ संतानवे में पार्टी को, पार्टी की ओर से विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए टिकट दिया जाता है और जिसके बाद आप देखेंगे कि उन्होंने गुजरात की सरखेज विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा और इन्हें इस चुनाव में जीत भी मिलती है। फिर इन्होंने इस सीट से लगातार तीन बार बारी और चुनाव लड़ा और अपनी जीत दर्ज करवाई। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपको विधायक का चुनाव लड़ना है विधानसभा का, एमएलए का, तो आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए और इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है विधायक का। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आपका मतदाता सूची में नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे साल 2002 में इन्हें मंत्री बनाया जाता है। गुजरात के विधानसभा चुनाव में जब बीजेपी पार्टी को जीत मिली तो पार्टी ने शाह को राज्य के कई मंत्री पदों की जिम्मेदारी दी जाता है शाह साहब को। और जिस वक्त शाह को ये मंत्री पद दिए गए उस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस राज्य के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। यानी कि इन जो दोनों की जोड़ी एक लंबे समय से आप देखिए एक साथ रह रही है। इतना ही नहीं, साल 2000, सन 2000 में की नियुक्ति अहमदाबाद जिला सहकारी बैंक के अध्यक्ष के तौर पर भी इनकी की गई और वो अपने राज्य के चेस एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं अमित शाह। फिर आप देखते हैं कि साल 2014 में मोदी साहब के लिए प्रचार किया प्रधानमंत्री मोदी के लिए। एक ही राज्य से ताल्लुक रखने वाले शाह और मोदी जी एक दूसरे के को लंबे समय से जानते हैं। वही साल 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में शाह ने अपनी पार्टी और मोदी जी के लिए प्रचार का कार्य किया और इन चुनावों में अपनी पार्टी को शानदार जीत दिलाई और इसके अलावा इन्होंने इस पार्टी के अन्य नेताओं के लिए भी प्रचार प्रसार किया। और साल उन्नीस सौ इक्यानवे में हुए लोकसभा चुनाव के दौरान इन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी के लिए भी आप देखिए चुनाव जीतने की रणनीति तैयार की थी। और एक बात और बता दूं, बीजेपी को कभी भी अपने दम पर बहुमत नहीं मिला था लोकसभा में, लेकिन 2014 के चुनाव में आप सभी जानते हैं कि बहुमत मिला था, अपनी दम पर सरकार इन्होंने बनाई हुई थी, गठबंधन की जरूरत नहीं पड़ी थी इन्हें।
फिर साल 2014 में बने बीजेपी के अध्यक्ष बनते हैं। अमित शाह ने लोकसभा चुनाव में अपनी पार्टी को विजय बनाने के लिए कड़ी मेहनत की और वही उसी साल यानी कि 2014 में इन्हें पार्टी का अध्यक्ष अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी गई और जिसके बाद इनकी अध्यक्षता में पार्टी ने कई राज्यों में चुनाव जीते और साल 2016 में एक बार फिर इनके द्वारा पार्टी से दोबारा इस पद के लिए नियुक्त किया जाता है, यानी कि राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाता है। साल 2017 में इन्हें भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की ओर से राज्यसभा में भेजा जाता है। और देखिए, राज्यसभा सदस्य बनना होता है तो आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए और राज्यसभा सदस्य का चुनाव विधायकों के द्वारा होता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे 2019 में गांधीनगर से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं और जीत हासिल करते हैं और जो मोदी सरकार की कैबिनेट थी इसमें मिनिस्टर बनाए जाते हैं, गृह मंत्री गृह मंत्री बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं? होम मिनिस्टर बनाए जाते हैं। और एक बात और बता दूं आप लोगों को, अमित शाह को राजनीति का चाणक्य इसलिए कहते हैं कि आप सोचिए कि अगर बीजेपी को किसी राज्य में दो चार विधायकों की जरूरत पड़ रही, दो चार दस की, तो वो व्यवस्था आराम से कर लेते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो अगर आप सोचिए कि किसी पार्टी को अगर दो चार दस ज्यादा विधायक मिले, अगर सरकार, जैसे मान लीजिए कि उत्तर प्रदेश में 403 सीटें हैं, अगर आप सोचिए कि अगर 400 में से तीन से 203 सीटें, 210 सीटें तक अगर विपक्ष को मिल जाए, तब भी विपक्ष को डर सताता रहता है कि अमित शाह कभी भी सरकार गिरा सकते हैं। समझ रहे हैं? अमित शाह के कुछ फैसले लिए गए हैं। होम मिनिस्टर बनने के बाद आपने देखा होगा जम्मू कश्मीर से धारा 370, जो अनुच्छेद 370 आप लोग देखते थे ना, इसे हटाया गया। और जब लंबे समय से आप देखिए लोग मांग भी कर रहे थे और बीजेपी का एक आप देखिए कि विचारधारा ही यही यही है। आप देखिए कि पुरानी संस्कृति को लाना, राम मंदिर की बात करते हैं, 370 हटाने की बात करते हैं और 370 हट चुका है, राम मंदिर बन चुका है, आगे क्या होता है अब आने वाला वक्त बताएगा। तो वहां जम्मू कश्मीर को दबाव दबाए रखने, वहां के बढ़ते हुए आतंक रोकने के लिए उन्होंने जम्मू कश्मीर से पैंतीस ए का उन्मूलन किया और उन्होंने धारा 370 खत्म कर दी, जिसके बाद जम्मू कश्मीर का मुख्य हिस्सा भारत में जोड़ लिया गया। और धारा खत्म होने के बाद वहां पर नए नियम बनाए गए और नए नियमों के अनुसार भारत में एक राज्य और शामिल किया गया, जिसके बाद आप देखिए जम्मू कश्मीर के से लद्दाख को भी अलग कर दिया गया। यह महत्वपूर्ण काम देश के गृह मंत्री गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा इसे किया गया है। और आप देखिए कि पहले आपने देखा होगा कि जम्मू कश्मीर पर कुछ प्रावधान लागू नहीं होते थे, अब आप देखिए बाकी राज्यों में जो प्रावधान लागू होंगे वो भी जम्मू कश्मीर में लागू होंगे, अब कोई भेदभाव नहीं रहेगा, ठीक है। एनआरसी का मुद्दा देश को एक बड़े बड़ा सबसे बड़ा झटका दिया, लेकिन देश में आतंकवाद और गैरकानूनी अपराध को कम करने के लिए उन्होंने कदम उठाया जिसे एनआरसी का नाम दिया, और जिसके द्वारा उन्होंने देश से कुछ ऐसे बांग्लादेशियों को बाहर निकालने की बात कही जो देश में अनाधिकृत रूप से कई सालों से रहते आए हैं और रह रहे हैं, जिसके लिए उन्होंने बड़ा फैसला लेते हुए असम में रहने वाले लोगों की नागरिकता की जांच पड़ताल की ताकि विदेशियों को पहचान कर उन्हें वापस उनके देश पहुंचाया जा सके। और आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में पड़ोसी हमारे लगे हुए हैं, जो आप समझिए बांग्लादेश हो या नेपाल हो, भूटान हो, बर्मा हो, श्रीलंका हो, पाकिस्तान हो, यहाँ से घुसपैठ होती रहती है आराम से। तो इसी इन्हीं लोगों को निकालने के लिए नक्सली, नक्सलवादी का मुद्दा। भारत में कुछ राज्य ऐसे थे जहाँ पर नक्सलवाद को लेकर भारतीय नागरिक बेहद परेशान थे और जिनमें से एक छत्तीसगढ़ भी है। और एक बहुत बड़ा धमाका था जो नक्सलवादियों द्वारा अंजाम दिया गया था, जिसके बाद अमित शाह ने नक्सलवादियों का उन्मूलन करने करके भारत से उन्हें खदेड़ कर रख दिया। कई जगह आप देखते हैं ये समझौता कर लिया क्योंकि नक्सलवादी हमारे ही देश के लोग हैं, तो उनसे समझौता करके उन्हें सही रास्ता भी दिखाया गया। उन्होंने नक्सलवादियों को यही संदेश दिया कि यदि वे देश में रहना चाहते हैं तो सरकार से बचना चाहते हैं तो वे अपने हथियार छोड़कर आत्मसमर्पण कर सकते हैं, ताकि हमें उन्हें कुछ भी नहीं कहेंगे, उन्हें देश का नागरिक बनाकर रखेंगे। और उन्होंने ऐसी रणनीति बनाई जिस पर अमल करना नक्सलवादियों के लिए महत्वपूर्ण हो गया और कई नक्सलवादियों ने आपने देखा है सरेंडर भी किया। अमित शाह से जुड़े कुछ विवाद भी हैं। आप सभी जानते हैं कि जब हमारे देश का कोई नेता होता है तो उससे विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। उसके पसंद करने वाले भी होते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं। फर्जी इनकाउंटर का भी आरोप लगा था। इस साल 2005 की बात है, गुजरात में हुए इनकाउंटर में तीन लोगों को आतंकवादी बताते हुए मार दिया गया था, लेकिन कहा जाता है कि इस एनकाउंटर के पीछे अमित शाह का हाथ था और इस एनकाउंटर की जांच कर रही सीबीआई ने और इसे एक नकली एनकाउंटर बताया था। वही शाह पर आरोप लगे थे कि उन्होंने पैसे लेकर ये एनकाउंटर करवाया था। गुजरात में प्रवेश करने पर लगी रोक। शाह को साल 2010 में पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था और इन पर हत्या और वसूली के आरोप लगाए गए थे। और इतना ही नहीं, कोर्ट ने इनको इनके राज्य से बाहर निकाल दिया था और राज्य में प्रवेश करने पर रोक लगा दी गई थी। हालांकि ये रोक 2012 में इनके ऊपर से हटा दी गई थी। गुजरात दंगों के सबूत साफ करने का आरोप भी लगा। साल 2002 में गुजरात में हुए दंगों को लेकर भी अमित शाह विवादों में घिरे थे। शाह पर आरोप लगाए थे गए थे कि इन्होंने इस दंगे से जुड़े सबूत को मिटाने की कोशिश की हुई है। शाह पर यह भी आरोप लगा था कि इन्होंने इस केस के गवाहों को उनका बयान बदलने पर मजबूर किया हुआ है। महिला की जासूसी का आरोप भी लगा था। साल 2009 में शाह पर एक बार फिर विवादों में आ गए थे और इन पर एक महिला की जासूसी करने का आरोप लगा था। कहा जाता है कि शाह ने गैर कानूनी तरीके से और अपनी ताकत के दम पर एक महिला की जासूसी करवा रहे थे। हालांकि शाह ने इन सभी आरोपों को गलत बताया है। अमित शाह से जुड़ी कुछ और जानकारियां हैं। शाह, अमित शाह एक आप सभी जानते हैं बड़े नेता हैं, तो जेड प्लस सुरक्षा मिली हुई है। अमित शाह का नाम उन राजनेताओं में आता है जिन्हें जेड प्लस सरकार द्वारा जेड प्लस सुरक्षा दी गई है। शाह के साथ हर वक्त 25 कमांडो रहते हैं जो उनकी सुरक्षा करते हैं। पहली बार मोदी की बात करें तो आप देखेंगे उन्नीस सौ बयासी में मोदी से मिले थे अमित शाह। अमित शाह और मोदी एक ही पार्टी के लिए कार्य करते हैं और ये दोनों एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त भी हैं। कहा जाता है कि साल उन्नीस सौ बयासी में इन दोनों की पहली मुलाकात हुई थी और दोनों अहमदाबाद में आरएसएस के आयोजित हुए एक कार्यक्रम में आए थे और वही उस समय हुई इनकी छोटी मुला-, से मुलाकात जल्द ही दोस्ती में बदल गई। और आप देखते हैं कि कहा जाता है कि मोदी की सफलता के पीछे सबसे बड़ा हाथ है किसका? अमित शाह का।
शुरुआत में आपको बता दूं, स्टॉक ब्रोकर के तौर पर भी काम किया इन्होंने। शायद आज भले ही राजनीति में एक जाना माना चेहरे बन गए हों, लेकिन उन्होंने अपने करियर की शुरुआत दिनों में बतौर एक स्टॉक ब्रोकर भी काम किया हुआ है। इतना ही नहीं, कहा जाता है कि शाह ने एक सहकारी बैंक में भी कुछ समय तक अपनी सेवाएं दी थी। तो यही कहानी है हमारे देश के होम मिनिस्टर साहब की, अमित शाह साहब की। और भी बताइए किसी के बारे में बात करनी हो तो। और जो भी हमारे देश के राजनेता हैं, जो भी चर्चित व्यक्ति हैं, देश दुनिया कहीं के भी हों, हम लोग उन पर बात करते रहेंगे। ठीक है, आप लोग एंजॉय करते रहिए।